एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए स्पेशली लेके आई हूँ प्रैक्टिस सेट, जो आपके लिए इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। इन्वायरमेंट के जितने क्वेश्चंस होंगे पर्यावरण अध्ययन के, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितने भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे वो सारे इसी प्रैक्टिस सेट में पूछे जाएंगे। हर दिन आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट होगा, तो आप इस प्रैक्टिस सेट को बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा और बहुत ही ध्यान से दीजिएगा। जितने भी आपके supertet का एग्ज़ाम होगा, uppcs का एग्ज़ाम होगा, आपका जितना भी होगा एग्ज़ाम uppcs का होगा, si का होगा, जिसमें भी आपको current affairs पूछी जाती है तो उसके लिए ये बहुत बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो बिना ही टाइम वेस्ट हुए चलिए स्टार्ट करते हैं इस अपने वीडियो को, और बहुत ही ध्यान से आप भी देखिएगा। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित कथनों में से कपास की फसल के बारे में से सही है, कौन सा सही होगा? इसे सफ़ेद सोना कहा जाता है, कपास को सफ़ेद सोना कहा जाता है। चीन कपास का प्रमुख उत्पादक है, या मतलब कपास सबसे ज़्यादा कहाँ चीन में उत्पादक होता है इसका, या उष्णकटिबंधीय और परिस्थितियों में उगाया जाता है। तो चलिए ऑप्शंस देख लेते हैं, हमारे ऑप्शंस कौन-कौन से हैं। ठीक है, इसमें से पूछा जा रहा है हमारा ऑप्शंस कौन-कौन से दे रखे हैं, ये फोर ऑप्शंस, सब में आपको फोर ऑप्शंस देगा। ठीक है, तो पहला सिर्फ पहला और दूसरा सही है, केवल तीसरा सही है और केवल पहला सही है। तो एक बार फिर से ऑप्शंस देखते हैं और फिर आपको बताते हैं कि कौन सा आंसर होगा। ठीक है, कपास को सफ़ेद सोना कहा जाता है, ये भी बात सही है। चीन का उत्पादक, प्रमुख उत्पादक कहाँ है, उत-, आपका चीन में है, ये भी सही है। और उष्णकटिबंधीय और परिस्थितियों में ही उगाया जाता है, तो इसके लिए ये आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, उपरोक्त सही सभी। तो इसमें क्या होंगे आपके ये तीनों पॉइंट सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए इसका भी आंसर क्या दे रखा है, डी दे रखा है। तो चलिए पढ़ते हैं। तो आप क्या करिए, साथ साथ में आंसर देखते चलिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आउट ऑफ आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में काफ़ी उत्पादक, कॉफ़ी उत्पादक राज्यों का सही अवक्रम है? ठीक है, अवरोही क्रम है। आरोही और अवरोही आपने पढ़ा है, असेंडिंग और डिसेंडिंग, तो आपको बताना है कौन सा सही है। पहला आपका क्या दे रखा है, कर्नाटक, पहले कर्नाटक है, फिर केरल है, फिर तमिलनाडु है। दूसरा है आपका कर्नाटक है, आंध्र प्रदेश है और तमिलनाडु है। फिर आपका क्या है, केरल है, कर्नाटक है और गुजरात है। नेक्स्ट है आपका कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल। तो सबसे पहले आप देखिए कि आपके इसमें कॉमन क्या है। देखो कर्नाटक इसमें है, कर्नाटक इसमें है, कर्नाटक इसमें, कर्नाटक इसमें, तो इससे क्या हुआ, आपका कर्नाटक इम्पोर्टेंट हो गया। तमिलनाडु इसमें है, तमिलनाडु इसमें, तमिलनाडु इसमें, तो आपको इससे क्या हो जाएगा, आप इससे रिलेट कर सकते हैं कि तमिलनाडु भी इसके साथ में होगा। इसमें केरल है, इसमें केरल, और किसी में केरल नहीं है, ठीक है, और इसमें भी केरल है। तो इसका मतलब क्या है कि आपको ये तीनों होगा। आप कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल, केरल, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, तो इसमें से आपका जो पहला हो, आपका कौन सा करेक्ट होगा, तो इसमें हमारा करेक्ट है फर्स्ट।
सेकंड क्वेश्चन की तरफ पहुंचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चलिए आंसर इसका देखते हैं, आंसर भी हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दुनिया में रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक कौन है? दुनिया में जो सबसे बड़ा उत्पादक है किसका, रबड़ का, और निर्यात भी करता है वो कौन करता है? इसमें से जल्दी से बताइए कौन सा आंसर होगा। भारत होगा, थाईलैंड होगा, श्रीलंका। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा कि जहाँ पे रबड़ सबसे ज़्यादा उसका उत्पाद किया जाता है, भारत में, थाईलैंड में, श्रीलंका में और चीन में, किस में किया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, थाईलैंड हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा, थाईलैंड होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन भारत में जूट के उत्पादक के बारे में सही नहीं है? आपको इसमें से क्या देखना है, इसमें देखना है कि जूट के उत्पादक के लिए ऐसा कौन सा है जो सही नहीं है। यह एक नकदी फसल है, मतलब जिसमें सिर्फ पैसे से दिया जाता है और कुछ नहीं होता है। असम भारत में सबसे बड़ा उत्पादक करता है। इसमें से आपको कौन सा बताना सही नहीं है। तो आपको क्वेश्चन में सबसे पहले ये ध्यान से देखना पड़ेगा कि आपको नहीं पूछा है या पूछा है। तो अगर नहीं पूछा है तो बहुत ध्यान से आप देखकर आंसर देंगे इसका। तो यह एक नकदी फसल है, असम भारत में इसका सबसे बड़ा उत्पादक है। यह मुख्य रूप से भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में ही उगाया जाता है और बांग्लादेश पूरी दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादक है। तो देखो, अगर पूरी दुनिया में पूछा जाएगा तो इसमें से सबसे गलत कौन है, सबसे जो आपका सही नहीं है वो कौन सा है, असम भारत में इसका सबसे बड़ा उत्पादक है। ठीक है, तो ये गलत है। बांग्लादेश पूरी दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादक है। चलिए देखते हैं हमारा आंसर क्या होगा। हमारा आंसर भी क्या है, इसमें बी है। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा चावल के बारे में सही है। अब देखिए, अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, इसमें सही पूछा है, उसमें गलत पूछा था। चीन दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादक है। चीन में मतलब चावल सबसे ज़्यादा चीन में होता है। इसका, इसका मुख्य निर्यात भारत है या सिर्फ भारत में ही चावल होता है। इसके लिए 15 से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान की ज़रूरत होती है। तो आपको ऑप्शन में देखिए क्या दे रखा है, आपका ऑप्शन दे रखा है, पहला ऑप्शन है चीन का, याद रखिएगा। ऑप्शन में आपको क्या दे रखा है, लास्ट डी तो उपरोक्त सभी है। ठीक है, तो हम लोगों के ऑप्शन में क्या दे रखा है, चीन में सबसे ज़्यादा उत्पादक होता है इसका, या इसका प्रमुख निर्यात भारत में होता है, या इसका क्या है आपका, इसके लिए 15 से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान होता है। तो आंसर कौन सा है इसका? <coughs> इसका आंसर नंबर कौन सा होगा? सी होगा। कौन सा नंबर होगा? सी होगा। क्यों? सी में कौन सा है? ये सबसे चावल सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? चीन में सबसे बड़ा इसका उत्पादक है और ये पंद्रह से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के बीच के तापमान में ज़रूरत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहे हैं? प्रमुख भारतीय विद्युत परियोजना पर आधारित सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी ये कौन सी है? इसमें आपको किसमें होगी? भारतीय विद्युत परियोजना जो जो बनी है उनसे रिलेटेड है। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है आपको ये बताना है। गेहूं की फसल के लिए एक सीजन में 25 से 75 सेंटीमीटर वर्षा की ज़रूरत होती है। गुजरात भारत में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। पश्चिम बंगाल भारत में जूट का सबसे बड़ा उत्पाद है। या तंबाकू के उत्पादन के लिए पाँच से दस डिग्री सेल्सियस तापमान आवश्यक होती है। तो इसका सही आंसर क्या है? डी आंसर है। करेक्ट आंसर कौन सा है? डी है। तंबाकू के उत्पादन के लिए पाँच से दस डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ओलेरीकल्चर से संबंधित है और जो ओलेरीकल्चर है वो किस चीज़ से संबंधित है? सब्जियों से है, फलों की खेती से है, मत्स्य पालन से है या सजावटी पौधों से है? तो इसका सही आंसर क्या है? सब्जियों की खेती से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मेवे की खेती फलों की खेती से संबंधित है। जो मेवे की खेती है वो फलों से ही रिलेटेड होता है। या वृक्ष विज्ञान का संबंध सौंदर्य प्रयोजनों के लिए पेड़ों को बढ़ाने और उनकी देखभाल करने से संबंधित है। क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं कि जो वृक्ष विज्ञान है उसका संबंध सौंदर्य परिजनों के लिए है कि कपड़े पेड़ों को बढ़ाने और उनकी देखभाल करने से है। या आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागवानी कृषि की एक शाखा है जो केवल फलों की खेती से संबंधित है। बागवानी ये भी गलत हो गया आपका और ये भी गलत हो गया। तो हम और हमारा क्या है, मेवे की खेती फलों की खेती से संबंधित है। नेक्स्ट है पिशीकल्चर शहद उत्पादन से संबंधित है। तो इसका सही आंसर आपका क्या है? डी आंसर है। कौन सा सही है? जो पिशीकल्चर है वो शहद यानी कि मधुमक्खी के उत्पादन के लिए उसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एन एनीमीटर मापन करता है। तो एनीमीटर मापन क्या करता है? एनीमीटर का यूज़ किस लिए करते हैं? वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का पता लगाने के लिए, पवन का वेग पता लगाने के लिए, या वातावरण में सभी गैसों की तीव्रता का पता लगाने के लिए, या ओजोन परत के रिक्तीकरण के लिए। तो एनी जो एनी एनीमोमीटर होता है उसका यूज़ किस लिए करते हैं? पवन वेग के, पवन के वेग यानी कि जो हवा होती है उसके वेग को पता लगाने के लिए कि कितना वेग है। चलिए अपना आंसर देखते हैं कौन सा है, हमारा आंसर भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा सही नहीं है। अब इसमें क्या पूछा है कि कौन सा सही नहीं है। प्रति चक्रवात में कमी और बहती हवा के साथ उच्च वायुमंडलीय दबाव या आर्कटिक टुंड्रा अमेरिका, यूरोप और रूसी के उत्तरी भागों में एक बायोम है। और ऑरोरा ध्रुवीय आसमान में दिखने वाला रंगीन प्रकाश का एक प्रकाश का एक दर्शन है। और बीच बचाओ आंदोलन 1970 के दशक के दौरान कर्नाटक में आयोजित किया गया। तो इसका सही कौन सा है? डी नंबर क्या है आपका, इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, निम्नलिखित संस्थानों में किसमें पर्यावरण सूचना प्रणाली ENVIS की जनसंख्या एवं पर्यावरण केंद्र स्थित है? आईआईटी खड़गपुर में, आईआईटी नई दिल्ली में, IIT Mumbai sorry IIPS Mumbai और आई और NIRS Dehradun. तो इसका सही आंसर क्या हुआ है? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संशोधन अवस्थित है कहाँ? बेंगलोर में है, हैदराबाद में है, नागपुर में और दिल्ली में। तो इसका आंसर क्या है? नागपुर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। धारणीय कृषि का अर्थ क्या है? जो धारणीय कृषि होती है तो इसका अर्थ क्या है? आपके लिए इसमें आपने आंसर इसलिए डाल रखे हैं ताकि आप नेक्स्ट टाइम जब इसको पढ़ो और इसको देखो तो ऑलरेडी आपके पास आंसर हो। आप ये वीडियो देख के सिर्फ भूल ना जाओ कि इसका क्या आंसर था, इसलिए इसके साथ में आंसर भी प्रोवाइड कराए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। जो धारणीय कृषि है वो क्या होती है? ये आत्मनिर्भरता है। विश्व व्यापार संगठन के मानकों के अंतर्गत कृषि निर्यात तथा आयात कर सकना है, या भूमि पर इस प्रकार प्रयोग की गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे, या फिर नेक्स्ट हम लोगों का क्या है, कृषि प्रयोग हेतु प्रयुक्त भूमि को प्रयोग में लाना चाहिए। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर क्या है आपका? जो धारणीय कृषि होती है वो भूमि का इस प्रकार प्रयोग की उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे, मतलब जो उसकी ह्यूमिडिटी या उसकी फर्टिलिटी है वो खराब नहीं हो, इस तरीके से कृषि का मीन है इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है। इकोमार्क किन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है, आपको ये बताना है। तो शुद्ध एवं मिलावट रहित हो, या प्रोटीन समृद्ध हो, या पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, आर्थिक दृष्टि से व्यवहार हो। तो इसका सही आंसर क्या है? सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नगरीकरण एवं औद्योगिकरण हानिकारक है संतुलित विकास के लिए, पर्यावरण एवं परिस्थिति तंत्र के लिए, जैव विविधता के संरक्षण के लिए, या फिर उपरोक्त सभी। तो जो नगरीकरण और औद्योगिकरण हानिकारक होता है, क्यों होता है? संतुलित विकास करने के लिए हानिकारक है अगर नगरीकरण है, या पर्यावरण व परिस्थिति के लिए है, या जैव विविधता के लिए है, या किसके लिए है? जैव विविधता के संरक्षण के लिए। तो इसका आपको आंसर बताना है। तो इसका आंसर क्या है? इस तीनों के लिए हानिकारक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीड़ित पीढ़ीगत संवेदनशील का विकास है? प्राकृतिक संसाधन, भौतिक संसाधन, औद्योगिक संसाधन और सामाजिक संसाधन। आपके पास सिर्फ टेन सेकेंड्स है। टेन सेकेंड में आप इसका आंसर दीजिए मुझे जल्दी से कि इसका आंसर क्या होगा। जो धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशील का विषय है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है? प्राकृतिक संसाधन। किस किस से रिलेटेड है ये? प्राकृतिक संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये तो सबको पता है कि कब मनाया जाता है, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पर्यावरण और संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को किसने प्रारंभ किया था? जापान ने, चीन ने, ऑस्ट्रेलिया ने और इजिप्ट ने। तो ऑस्ट्रेलिया ने पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी का क्या किया था? प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से नहीं है? तो धारणीय विकास से, ये तो आपने पढ़ा कि किससे है आपका, ये पर्यावरण से है। गरीबी कम करना, वातानुकूल और कागज़ के थैलों का प्रयोग। तो आपको क्या है? गरीबी कम करना, भाई ये पर्यावरण से रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और ये लास्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण के लिए हानिकारक है? तो आपको बताना है कौन सा हानिकारक। कागज़ तो नहीं होगा, कपड़ा भी नहीं होगा, धातु नहीं होगा, तो कौन सा होगा? प्लास्टिक होगा। अगर आपको ये सेक्शन पसंद आता है तो इसको लाइक करिएगा। जितने अगर मुझे जल्दी से लाइक मिलेगा और मुझे अगर लगेगा कि हाँ ये आपको सम, समझ में आया या हेल्पफुल रहा है तो इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्द ही अपलोड करूँगी। तो इसको लाइक करना ना भूलिए। Thanks for watching.